नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel CSC Yojana में। तो दोस्तों, Ayushman Card को लेकर एक बड़ी खबर आई है। जितने भी CSC वीएलई हैं, कमेंट आ रहे थे कि सर कितने दिनों में Ayushman Card बनकर आएगा, हमें कितना कमीशन मिलेगा। और साथ में दोस्तों एक और बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि आपको दो बार केवाईसी करनी होगी। पूरी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में, तो आपको इस वीडियो का अंत तक वॉच करना है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो लीजिए दोस्तों, आज की अपडेट पर आ चुके हैं हम। Ayushman Card का आवेदन व बायोमेट्रिक करने पर आशा वर्कर को मिलेंगे दस रुपये। जो आशा वर्कर होती हैं उनको तो दस रुपये मिलेंगे और किस प्रकार से मिलेंगे तो जान लेते हैं। आयुष्मान भारत योजना 2.0 सोमवार को प्रदेश भर में लॉन्च कर दी गई है। पात्रों के Ayushman Card बनाने के लिए संबंधी एरिया की आशा वर्कर को प्रति पात्र के हिसाब से दस रुपये भी मिलेंगे और यह राशि तभी मिलेगी जब वह दो बार पात्रों का अस्पताल या CSC पर कार्ड बनाने के लिए लेकर आएंगी। मतलब दो बार आपको बायोमेट्रिक करवानी पड़ेगी तभी आपको दस रुपये मिलेंगे, ठीक है। पहली बार तो पात्र के आवेदन होंगे और दूसरी बार बायोमेट्रिक करके पात्रों को कार्ड इशू किए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद यह प्रक्रिया पूरी होने पर प्रति कार्ड के हिसाब से आशा वर्कर को स्वास्थ्य विभाग द्वारा पेमेंट दिया जाएगा। तो ये तो हो गया दोस्तों आशा वर्कर के लिए, ठीक है, कि किस प्रकार से आशा वर्कर को इसमें पैसे मिलेंगे। और उसके बाद आता है, यही नहीं लाभ पात्रों को कार्ड CSC के माध्यम से दिए जाएंगे। फिलहाल सभी CSC के माध्यम से Ayushman Card के लिए आवेदन किए जा रहे हैं किए जा रहे हैं। यदि यह सभी कार्ड CSC प्रबंधन द्वारा ही आगे अटल सेवा केंद्रों पर पहुंचाए जाएंगे और फिर सीधा अटल सेवा केंद्रों के पते पर आएंगे। मतलब दोस्तों जो Ayushman Card बनाए जा रहे हैं वो आपके CSC सेंटर पर ही आएंगे और आपको ही कस्टमर को देने होंगे, ठीक है। उसके बाद पूरी अपडेट पढ़िएगा। CSC प्रबंधन द्वारा पीवीसी कार्ड बनाने के लिए दो कंपनियों से टाई अप किया गया है, दो कंपनियों से टाई अप भी हुआ है, ठीक है। यह कंपनियां पीवीसी कार्ड बनाकर भेजेंगी। यदि इसके बावजूद भी कार्ड अगर उनको नहीं मिलता तो वो CSC से निकलवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मतलब दो के साथ टाई अप हुआ है CSC का, Ayushman Card पीवीसी का। और ऐसा नहीं है दोस्तों कि आप अपना Ayushman Card बनाकर दे रहे हैं और वह एक्टिवेट होगा, ऐसा नहीं है। आप यहाँ पर देख सकते हैं पात्र की बायोमेट्रिक होने पर ही एक्टिवेट हो सकेगा कार्ड। किस प्रकार से एक्टिवेट होगा? जिस प्रकार हम मोबाइल के लिए सिम एक्टिवेट करवाते हैं और उससे पहले केवाईसी की जाती है, उसी प्रकार आवेदन करने के बाद पात्र का गोल्डन कार्ड भी जारी किया जाएगा। उसके बाद संबंधित अस्पताल या CSC द्वारा पात्र को मौके पर बुलाकर उसकी केवाईसी की जाएगी और उसके बाद ही यह गोल्डन कार्ड एक्टिवेट होगा। ये देख लीजिए भाई, दो बार यहाँ पर आपको बायोमेट्रिक बायोमेट्रिक करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आपका गोल्डन कार्ड जो Ayushman Card है वो एक्टिवेट होगा, ठीक है। अब बात आ जाती है कि आपको किस प्रकार से मिलेगा और आपको कितना कमीशन मिलेगा। आपने देखा मिलेगा तो आपका CSC सेंटर पर ही आएगा, ठीक है। अब उसमें आपको कितना चार्ज मिलेगा और कितने टाइम में आपको CSC सेंटर पर Ayushman Card मिल जाएगा, तो यहाँ पर लिखा हुआ है Ayushman Card पात्रों को आवेदन के एक, एक से डेढ़ माह में बनकर आ जाएंगे, ठीक है। और पीवीसी कार्ड संबंधित CSC संचालकों को दिए जाएंगे और उसके बाद कार्ड डिलीवरी के दौरान भी पात्रों की बायोमेट्रिक होगी तभी कार्ड एक्टिवेट होंगे, ठीक है। मतलब जो Ayushman Card है वो आपको CSC सेंटर पर ही मिलेंगे आपको अपनी तरफ से कोई भी प्रिंट नहीं देना कस्टमर को, ना ही आपको पीसी कार्ड बनाकर देना है। तो जब ही ऊपर से आएंगे, और ये आपको बता रखा है स्पष्ट रूप से एक से डेढ़ माह तक आपके पास पहुंच जाएंगे CSC सेंटर पर। उसके बाद फिर से आपको जब देना होगा तो बायोमेट्रिक कस्टमर की करनी होगी, फिर ही वो एक्टिवेट होगा और उसके बाद आप कस्टमर को दे सकते हैं। और कमीशन की अगर बात करें तो इसमें सिर्फ जो आशा वर्कर है उनको दस रुपये मिल रहे हैं, तो हो सकता है CSC सेंटर वालों को बीस रुपये पर कार्ड के हिसाब से मिलेंगे, जिस हिसाब से लग रहा है। बाकी अभी तक कोई फाइनल नहीं है कि हमें कितना रुपये चार्ज मिलेंगे। तो ये छोटी सी अपडेट थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर दोस्तों आपकी वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं जल्दी किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।